है एवरिवन वेलकम वेक टो आवर चेनल आज हम बनाएंगे स्पॉंजी रसो गोला इन वेरी सिम्पल वे परफेक्ट रसो गोला की रेसिपी ठीक है एकदम सहीम आपके साथ तो चलिए बिना देर की ये स्टार्ट करते हैं मैंने यहाँ पर अमुल गोल्ड का आधा लीटर प फट जाए जल्दी फिर जब चेना बन जाएगा और उसमें लेमन कलर के तरह पानी दिखेगा तो गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे चेना को चन्नी में मलमल का कपडा रखकर चान लेंगे फिर ठंडा हो जाने के बदद उपर से ठंडा पानी डाल देंगे तो सुखा बराबर का होना चाहिए चेना तो एक दो बुंद पानी रहेगा तो चलेगा थोड़ा सॉफ्ट बना रहेगा और बहुत अच्छा लगेगा चेना फटेगा नहीं अब इसमें पूरा मसल मसल कर इसे अब हम इसे डो बनाएंगे अब इसमें फिर देखिए एक दम पर मसलेंगे तो इसे तरह आप बनाकर देखिएगा ना पर्फेक्ट व एक दम वपनेंगी बने इस त आप 25 निट तक चिखना यह जाएगा एकदाम सॉफ्ट लगेगा आपको पूरा प्लेट में इसा लगने के तरह लगया, फिर थोड़ा सा इसा उठा कर गोल बना कर देखने का, अगर गोल बन जाता है, तो यह perfect dough बन चुका है, अब उसे पुराई खठा करके 5-7 गोले सा बना लेंगे, मतला पेडा बना लेंगे, छेना बना कर गोल गोल, जैसे भी आपको आ बने का बराबर सा, तो एकदम soft होना चाहिए, तो perfect बनेगा, कोई-कोई उसमें मैदा डालते हैं, तो मैदा डालेंगे तो बराबर नहीं बनता है, तो आप सूजी डाल कर देखिएगा, एकदम perfect बनेगा, तो इस तरह मैंने उस ताइट पुरा गोला 5-7 गोला ऐसा बना कर है, फिर दुसरे साइड में बड़े भगोने में सिर्फ पांच कब पानी डाल देंगे, मतला जादा पानी डालेंगे, और उसे पुरा high flame में खुब उबालेंगे, तो उबल जाएगा, एकदम तेज उबाला आ जाएगा, तो उसमें यह सब रसोगोला डाल देंगे, एक एक तो इसी तरह करीब इसे 15-20 मिनट बॉइल करेंगे, ताकि छेना पूरा अच्छे से पक जाए और एकदम हलका हो जाए, तो देखिए, इस तरह मैं उपर से ढखकर भी आप इसे कुक कर सकते हो, ताकि कच्चा बिलकुल नहीं रहेगा, एकदम स्पॉंजी बनेगा, तो और दूसरे तरफ मैं यह चासनी बना रही हूं, तो चासनी बनाने के लिए एक कप सकर ले लेंगे, और देड़ कप पानी डाल देंगे, और उसी में एक बड़ा इलाइची मैं खोल करें से डाल दी हूं, ताकि सुगंदा अच्छा है, बाके कुछ नहीं, सिब घर पे इस तरह बना कर देखिए, यह ओडिसा का एकदम फैमस रसोगुला है, भगवान जी को जगनात जी को अभी ऐसा भोग लगता है, तो इस तरह बड़ा बड़ा बना कर भगवान जी के सामने रखिए, तो भगवान खुश हो जाएंगे, तो घर पर इस तरह बना यह मार्केट से तो स मिनट में जड़ आप भूम फिरकर यह पूरा हो जाता है, एकदम हलका हो जाता है, शब मेरा अशे उपर आगया है, तो 15-20 मिनट के बाद यह जब बॉइल हो जाता है पानी में, तो फीर यह चासनी में डाल देंगे, और यह 10 मिनट भग घंए जासनी में तो जान झाश नि तो इसी तरह मैं दस मिनट ये चासनी में पकने दूंगे, तो टोटल अपना 20-10 मिनट, 30-35 मिनट हो जाता है पकने के लिए, परफेक्ट होता है, ठीक है, तो देखिए, एकदम फुला-फुला जाली-दार स्पॉंजी लग रहा है, एकदम बड़े-बड़े हो गे हैं, तो अ परफेक्ट बना है, इस तरह बना कर जरूर देखिए, तो देखिए, एक घंटे के बाद थोड़ा गुन-गुना है गरम, ये ठंडा होने के बाद इसे मैं फ्रीज में रख लूँगे, बहुत मस्त लगेगा, जब अर्जस्त बना है, तो आभी देखिए, मैं बता रही हू कि इसको दबाने पर भी, फिर से पानी में रख दोगे ना, सिरप बाले पानी में, फिर से चारो तरफ से देखिए, फूल-फूल कर आ जाता है, अपने सेप में आ जाता है, दबाने के बावजूद भी, ऐसे आप रखोगे ना, तो साइड-साइड में देखिए, गोर से, क बनाई अगर इस तेरह बनाईब शाले कजिदे चली है आप अंट पसंद आओ तो कोख्व टोगित मेरी है रेसिपी को जो मैरे रसब के चैनल को लाइक कर देना आजज। शेयर कर देना अ विए यह वीडियो पसंद आये तो है लेकिन जरूर ट्राइ करना और इसी तरह से इसी मेथर से आप करोगे तो एक तम परफेक्ट बनेगा तूटेगा नहीं कुछ ने बहुत अच्छा बना है अगर आपको भी पसंद आ जाए यह रेसिपी तो जरूर ट्राइ करना बनाने की कोशि अपने शेप में आ जाएगा तो यह इसका खासियत है दिखे कितना मस्त बना फुला फुला मुझे तो इसी दवा कर आपको बार बताने का मन कर रहा है कि इसी दवा फिर से चासनी में डालो तो अपने आप सेप में आ जाता है तो मैं पूरा सब यह छे मेरा बना है एकदम बड़े बड़े करके में बनाई हूं दीख रहा है एकदम देखिये दवाई हूं अब यह ही इसी को मैं उस चासनी में डाल दूंगी तो अपने आप उस सेप में आ जाता है तुरत ना जाद आपको कड़क लगेगा ना कुछ इक तो इस तरह आप ज़रूर एक बार बनाना ट्राइ करना ठीक है सच है या जूट आपको पता चलेगा कि आप में एकदम पर्फेक्ट बनाई हूं आप भी इसी तरह बनाई है और घर में सभी को सर्फ करके दीजिए मार्केट से फिर लाने की जरूरत नहीं पड़ेगा आपको तो फ्रेंड्स मैं ये रसोगोला की रे